राम मंदिर अयोध्या का इतिहास एक इमारत के तूटने और फिर पुनेह निर्बान तक नहीं सीमित है। राम मंदिर अयोध्या का इतिहास सदियों पुराना है। कितने ही वीरों की लाशों पर एक मस्जिद बनाए गई थी। ये मश्जित न सिर्फ हिंदू वीरों की लाशों पर तामीर की गई थी, एक ऐसी सोच को हमारे सांस्कृतिक सोच से उपर रखने की कोशिश थी, जो बेहदी घटिया और निहायती नीच सांस्कृतिक सोच थी, जहां भाई-भाई से प्रेम नहीं करता, जहां भाई-भाई सि प्रविश्य के लाश तोफे में दी गई तो कहीं भाई उन्हें भाईयों का खोन करके सिंगासन पर कप जा पाया। ऐसी परंपरा जो भारत के शिवाविश्य में कहीं नहीं थी जहां भाई भाई के लिए त्याग करता है। उस परंपरा को हत्यारों द्वारा रजी गई परंपराओं के मिनारों के नीचे दबाने की कोशिश की गई थी जहां राजा और सेना आम जनता के सुरक्षा का बचन देती हों जहां चाहे वो सत्रु राज्य के ही नागरिक्यों नहों ऐसी दुर्दान्त और क्रूर्श शक्त जो का पदारपनिस धर्ती पर हो चुका था जहां बच्चों और महिलाओं को सबसे पहले निशाना बनाया जा रहा था कहां ऐसी परंपरा जहां आम जन को योद्धा युद्ध के बाद भी नुकसान नहीं पहुँचाते जहां लूट मार नहीं होती थी ऐसी परंपराओं ने यहाँ पर कदम रखा था जहां लूट मार उनका धर्म, उनका पेशा और उनकी किताबें सिखाती थी। आपको क्या लगता है? हमने योही मंदिर डहाने दिया होगा? हमारे वीरों ने इनका सामना नहीं किया होगा? मंदिर में जितनी इट पत्थर नहीं लगे होगे जितनी हमारे वीरों ने इस मंदिर को बचाने के लिए पने शीश कटवा दिये थे। कहानी शुरू होती है तब से जब एक हमलावर भारत में अपनी कुरूरता के दम पर सत्ता हत्याने में कामियाब हो जाता है। पर असल मक्सुत भारत में इसी परमपरा का प्रचार और विश्टार करना था जहां किसी की जान लेने के लिए उसका मूर्ती पूजक होना ही काफी था। जहां किसी के अपरादों को सिर्फ इसलिए शमा कर दिया जाता है कि वह उनके मजहब का है और वहां किसी निर्दोश को सिर्फ इसलिए मार देना काफी है कि वह उनके मजहब का नहीं है। अब चलते हैं आयोध्या और भगवान राम अरस मंदर की कहानी के ओर भगवान राम का जन्म 514 इस्वी पूरुको उत्तर प्रदेश के अयोध्या नगर में हुआ जेन धर्म के प्रथम तीर्थंकर भगवान रिशब्देव का जन्म भी आयोध्या में हुआ था आकरांताओं के आने से पहले या हिंदू जेन और बौध धर्म के सैकड़ो मंदिर और स्थूप थे तथे कहते हैं विदेशी आकरांता बाबर के आदेश पर सन 1527 से 28 में आयोध्य में राम जन्म भूमी पर बने भवे राम मंदिर को तोड़ कर एक मस्जिद का निर्मान किया गया कालांतर में बाबर के नाम पर ही इस मस्जिद का नाम बाबरी मस्जिद रखा गया कुछ लोग ये भी कहते कि बाबर का एक रखेल था जिसका नाम बाबरी था उसी की नाम पर हैं मस्जिद रखी गई क्योंकि बाबर उस अपने पुरुष मित्र से बहुत ज़्यदा प्रेम करता था जब मंदिर तोड़ा जा रहा था तब राम जनम भूमी मंदिर पर सिद्ध महत्मा शाम नंदजी महराज का दिकार था उसमें भीटी के राजा महताब सिंग बद्री नारायन ने मंदिर को बचाने के लिए बाबर की सेना से युद्ध लड़ा कई दिनों तक युद्ध चला औरहंत में हजारों वीर से निक बलिदान हो गए और मंदिर को न बचा सके यतिहासकार कनिंगम अपनी लखनाव गजेटियर के 66 अंक के प्रस्ट तीन पर लिखता है कि एक लाख चोहत्तर हसार हिंदों के लाशे गिर जाने के परशात मीर बकी अपने मंदिर दोस्त करने के अभिहान में सफल हो पाया था अंधासा लगाईए कितने ही वीरों ने एक एक पत्थर के लिए अपना सीश कुर्बान कर दिया था उस समय आयोद्या से छे मेल के दूरी पार सनेतु नाम के गाउं के पंडित देविदीन पंडे ने वहां के आसपास के गाउं, सराय, सिसिंडा, राजेपुर आदी के सूर्यवन्षी शत्री को इकत्रित किया और फिर से युद्ध हुआ पंडित देविदीन पंडे सहित हजारों हिंदु वीर एक बार फिर से बलिदान हो गए और बावर की सैना जीत गई, लेकिन प्रियास खत्म नहीं हुए, कोशिश का अंत नहीं हुआ पंडे जी के मृत्य के पंदरा दिन बाद हंसवर के महराजार रणविजे सिंग ने सिर्फ हजारों सैनिकों के साथ मीर बाकी के विशाल और श्रस्त्रों से सुसरजित सैना से राम लला को मक्त कराने के लिया करमन किया, लेकिन महराज सहित जनम भूमी के रक्षार्थ सभी वीरगती को प्राप्त हो गए। जैराज कुमारे लड़ते हुए अपनी बच्ची हुई सैना के साथ बलिदान हो गई और जनम भूमी पर पुने मगलों का अधिकार हो गया। मगल शासक अकबर के काल में शाही सेना हर दिन के इन युद्धों से कमजूर हो रही थी। पता है अकबर ने बीरबल और टोडरमल के कहने पर खस की टाट से उस चबूतरे पर तीन फिट का एक छोटा सा मंदिर बनवा दिया। अकबर की स्कूटनिति से कुछ दिनों के लिए जन्म भूमी में रक्त नहीं बहा यही क्रम शाहजा के समय भी चलता रहा। फिर औरंगजेब के काल में भेंकर दमन चक्र चला कर उत्तर भारत से हिंदों के संपून सफाय का संकल पलिया गया। उसने लगबग दस बार अयोध्या के मंदिरों को तोड़ने का अभिहान चला कर यहां के सबी परमुक मंदिरों और उनकी मूर्तियों को तोड़ डाला। और अंगजेब के समय में समर्थ गुरू श्री रामदास जी महराज के शिश्य श्री वैशनव दास जी ने जनम भूमी की मुक्ति कराने के लिए तीस बारा करमन किये। नसीरोदीन हैदर के समय में मकरही की राजा के नितरत में जनम भूमी को पुने अपने रूप में लाने के लिए हिंदूों के तीन आकरमन होए इसमें बड़ी संख्या में हिंदू बारे गए इस संख्या में भीती, हंस्वर, मकरही, खजूरहट, दियरा, अमेठी और राजा गुरुदत सिंग आदी सम्मली थे हारती हुई हिंदू सेना के साथ वीर चिम्टधारी साधों की सेना मिली और इस उदमें शाही सेना को हारना पड़ा और जनम भूमी पर पुने हिंदों का अधिकार हो गया लेकिन कुछ दिनों के बाद विशाल शाही सेना ने पुने जनम भूमी पर अधिकार कर लिया और हजारों राम भक्तों का कतले आम बचा दिया नवाब वाजिद अली शाह के समय में पुने हिंदों ने राम जनम भूमी के उध्रारत अक्रमन किया फैचाबाद गजेटियर में करिंगम ने लिखा इस संगराम में बहुती भेंकर खोन खराब हुआ दो दिन और रात तक चलने वाले इसी भेंकर युद में सेकडों हिंदों के मारे जाने के बावजूद हिंदों ने श्रीराम जनम भूमी पर कबजा कर लिया एक बार फिर से हिंदों का अधिकार हो गया इतिहासकार करिंगम लिखता है कि आयोध्या का सबसे बड़ा हिंदों मुस्लिम बलवा था हिंदों ने अपना सपना पूरा किया और औरंगजीब द्वारा विद्वन सुकी होए चबुत्रे को फिर से वापस पाया चब बुद्रे पर तीन फीट उचे खस के टाट से एक चोटा सा मंदिर बना लिया जिसमें पुने राम लड़ा की स्थापना की गई लेकिन बाद के मुगल राजाओं ने इस पर पुने हतिकार कर लिया एक भार से फिर से दोस्त करने की कोशिशे चलती रही यकीन मानिए ये एक मंदिर का ढाचा नहीं था एक पूरी संस्कृतिक विद्वन्स और पूरे संस्कृतिक सुद्रता की लड़ाई चल रही थी जहां पर हिंदू अपनी संस्कृतिकी एक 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 इंच को बचाने में जुटा हुआ था और मुगल और मुसल्मान आकरान्ता उनकी एक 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 इंच को विद्वन्स करने में लगे हुए थे 1853 में हिंदों का यारूप था कि भगवान राम की मंदिर को तोड़कर मच्जित का निर्मान हुआ इस मुद्दे पर हिंदू और मुसल्मानों के बीच पहली हिंसा होई इसके बाद सन 1877 की क्रांती में भादुर्शा जफर के समय में बाबा राम चरण दास ने एक मौलवी आमिरले के साथ जनम भूमी के उद्धार का प्रयास किया कुछ कटरपंथी मुसलिमों को यह बात स्विकार नहीं होई और उनके विरूद के चलते 18 मार सन 1808 को कुबेर टेला जिस्तिते एक एमली के पेड़ में दोनों के एक साथ अंग्रेजों ने फांसी पर लटका दिया विबाद के चलते 1869 में बिटिश शासकों ने विबादित स्थल पर बार लगा दी और परिसर के भीतरी हिस्से में मुसल्मानों और बाहरी हिस्से में हिंदों को प्रार्थना करने की अनुमती दी दी गई 19 जनवरी 1885 को हिंदु महंत रगुवेर दास ने पहली बार इस मामले को फैचाबाद के नियाधीस पंडित हरी किशन के सामने रखा था इस मामले में कहा गया था कि मस्जित की जगे पर मंदिर बर्माना चाहिए क्योंकि भाहस्तान प्रभुश्री राम का जन्मस्थान है वर्ष 1947 में भारत सरकार ने मुसलमानों को विवादित सलसे तूर रहने के आदेश दिये और मस्जित के मुख्य द्वार पर ताला लगा दिया गया जबकि हिंदू श्रधालों को एक अलग जगे से प्रवेश्ट दिया जाता रहा 1949 में भगवान राम की मूर्तिया मस्जित में पाई गई कहते हैं कुछ हिंदू ने ये मूर्तिया महा रखवाई थी मुसलमानों ने इस पर विरोध विक्ति किया और दोनों पक्षों ने अदालत में मुकदमाद दाहर कर दिया सरकार ने इस थल को विवादित गुशित करके तला लगा दिया 1984 में कुछ हिंदों ने विश्व हिंदू परिसद के नित्रतों में भगवान राम के जन्म स्थल को मक्त कराने और वहां राम मंदिर का निर्मान करने के लिए एक समीथी का गठन किया बाद में इस अभियान का नित्रतों भारती जन्ता पार्टी के परमुक नेता लाल कृष्ण आडवानी ने सभाला था 1986 में जिलामजी स्ट्रीट ने हिंदों को प्रार्थना करने के लिए विवादित मच्जित के दर्वाजे पर से ताला खोनने का आदिश दिया मुसलमानों ने इसके विरोध में बाबरी मच्जित संगहर से समीति का गठन किया 1989 में विश्व हिंदू परिशद ने राम मंदिर निर्वान के लिए भिहान तीज किया और विवादित स्थल के नजदीक राम मंदिर की नीव रखी गई इसी वर्ष इलाबाद उच्छ नियाले ने आदेश दिया कि विवादित स्थल के मुख्य द्वारों को खोल देना चाहिए और इस जिगह को हमेशा के लिए हिंदों को दे देना चाहिए 30 अक्टूबर 1990 हजारों राम भक्तों ने मुख्य मंत्री मुलायम सिंग्यादों द्वारा खड़ी की गई याने एक बाधाओं को पार कर अयोध्य में प्रवेश किया और विवादित डांचे के उपर भगवा द्वज भैरा दिया देकिन दो नौबर 1990 को मुलायम सिंग्यादों ने कारसेओं को परांदातों गोलिया चलाने का आदेश दे दिया इसमें सैकड़ों राम भक्तों ने अपने जीवन की आहुतिया दे दी सर्यूतर राम भक्तों की लाशों से पट गया इस हत्याकान के बाद अप्रेल 1991 को उत् तल कर दिया गया जिसके परिणाम सवरुप देशपर में दंगे भी हुए इसी मसले पार विश्व हिंदू परिशद के निता सोक सिंगल भाजपा निता अडवानी यूपी के पूरो मुख्यमंतरी कल्यान सिंग मुरली मन हर जोसी और मद्यप्रदेश के पूरो सिम उमा भ पहुचने लगे दोपैर में बारा बजी के करीब कार सेवका के पड़ा सचत्था मस्जित की दिवार पर चड़ने लगता है लाखों की भीड को समहालना सभी के लिए मुश्किल होता जा रहा था दोपैर के तीन बसकर चालिस मिनिट पर पहला गुंबद भीड ने तोड़ गुंबद के आसपास मुझूद कार सेवकों को रोकने की हिम्मत किसी में नहीं थी मुख्य मंतरी कल्यान सिंग का साफा देश्ता की कार सेवकों को पर गोली नहीं चलेगी 1527-28 इसवी में बाबर के सेनापती मीर बाकी ने अयोध्याश में श्री राम जनम भूई पर मंदिर को तोड़ा था जिसका पंडित दीविदीन पंडेने नित्रतों में युद्ध की रूप में पहला पिरूद किया था तब से लेकर आज तक सततर से अधिक युद्ध और सेकड़ों दंगे हो चुके हैं जिसमें लाखों कारसेगों की जाने चली गई इस पवित्र स्थलेत उस्री गुरू गोविंद सिंग्जी महराज महरानी राज कुवर्त था अन्यकई वी भोतियों ने भी संगहर्ष किया है लेकिन इस लंबे संगहर्ष के बाद आखिर वो दिन आ गया जब भारत में श्री राम मंदिर की नीव रखी गई और एक भवे मंदिर का निर्मान हो रहा है इस मंदिर में 22 जनवरी को ब्राम लला की मूर्ती की प्राण प्रतिष्टा की जाएगी पर एक बार फिर से हिंदूओं और सनातनियों को उनका वह अधिकार वापिस दिया जाएगा जिसकी प्रतिक्षा उन्होंने हजारों साल तक की है आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कीजिए और ऐसी वीडियो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब सरूर करें धन्यबाद